Welcome back student to your channel SWAYAM LEARNING POINT और मैं हूं आपका लर्निंग फ्रेंड सुभाष गायकवाड़। आज हम बात करने वाले हैं इस चैप्टर में। क्या चैप्टर का नाम है? चैप्टर का नाम है ऑब्जर्विंग स्पेस थ्रू Telescope. तो ये लेक्चर नंबर वन है और ये नाइन्थ स्टैंडर्ड का चैप्टर नंबर एटीन है। समझ रहे हो? गुड। तो इसमें हम क्या-क्या देखने वाले हैं? अक्सर लाइट्स के फॉर्म कितने होते हैं, Telescope और उसके टाइप्स देखने वाले हैं। इस चैप्टर में हम Telescope, जो स्पेस में Telescope होते हैं उसके बारे में शायद अपने हबल के बारे में सुना होगा या, अ, कभी रीड किया होगा। और जो इसरो है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, उसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी लेंगे, उन्होंने अभी तक क्या-क्या किया है, ठीक है। लेकिन आज के लेक्चर में हम बस Telescope तक ही काम करेंगे, समझेंगे। थोड़ा Introduction है, बहुत ही सिंपल और गजब की कहानी है। आपको पता है कि हम, अ, किसी भी चैप्टर को शुरू करते हैं तो उसमें कुछ क्वेश्चंस होते हैं कि पीछे, अ, जो नॉलेज आपने लिया है उसके बारे में आपके दिमाग में अब कुछ है या नहीं है। तो चलो जरा देखते हैं ये पहला क्वेश्चन क्या है कि what is the difference between the sky and space. तो क्या लगता है स्काई क्या है? जो हमारी आँखों से यहाँ से दिखाई देता है, uh, what you can say that the कि जिस रीजन से Light स्कैटर होता है और Light स्कैटरिंग के कारण हमें वो ब्लू दिखता है। अक्सर वो वैसा नहीं है लेकिन ब्लू दिखता है क्योंकि जो विजिबल Light है उसमें सबसे ज़्यादा स्कैटर होने वाला जो Light है वो ब्लू है। इसके कारण हमें स्काई कैसा दिखता है? ब्लू दिखता है। आप समझ रहे हो? तो what is, uh, the answer that I have given here for you? Sky is a region in which sunlight is scattered in the earth's atmosphere, making it visible from the surface of the planet Earth. Earth से हमें वो विजिबल होता है, दिखाई देता है। लेकिन स्पेस जो है एवरीथिंग बियॉन्ड दैट. वैसे तो ऐसा देखा जाए तो अर्थ भी स्पेस में ही है। Hello, everything is in the space. Space यानी ऐसी जगह कि जिस जगह पे सब कुछ है। आप समझ रहे हो? ओके, मतलब earth is, you know that the solar system, this is sun and the other planets are revolving around the that sun. तो इसमें अर्थ एक प्लैनेट है कि जो भी, अ, सन के अराउंड क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। ये बाद में पता चला, पहले पता नहीं था। ओके, और ये सब पता चला किसके कारण? तो Telescope के कारण। तो आज हम जानेंगे Telescope के बारे में।
Uh, skies also include all objects as far as we can see outside of the earth. For example, Mars is a far away but we consider it in our night sky. Okay, हम उसको uh, जब रात में देखते हैं तो हमें लगता है कि ये जो मार्स है ये uh, हमारे नाइट स्काई में है, लेकिन actually it is in the space. Everything is in the space including the earth I say. ठीक है, तो let's have a some introduction. देखिए कि बचपन से शायद तुम्हारी नानी दादी तुम्हें बचपन से कहानियाँ सुनाती होगी। कभी-कभी आप विलेज गए होंगे या कभी आप टेरेस पे गए होंगे, वहाँ सोए होंगे, ऊपर आपने देखा होगा। तो हम ज़्यादातर मून के बारे में सोचते हैं, दिन में सन के बारे में सोचते हैं, रात को स्टार्स के बारे में भी सोचते हैं, कितने स्टार्स होंगे, कितने मून होंगे, ओके कैसे होंगे, या हमें एक ही दिखाई देता है उतना ही, वही एक मून है क्या, वही एक सन है क्या जो दिन में दिखाई देता है। ऐसे बहुत सारे सवाल दिमाग में आ रहे थे, जैसे तुम्हारे दिमाग में आते हैं वैसे उन लोगों के दिमाग में भी आ रहे थे। तो आ, उनकी इमेजिनेशन जो है वो आपको आप भी इमेजिन कर सकते हैं कि क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है। वैसे वो लोग भी इमेजिन कर रहे थे और उनके बाउंडलेस इमेजिनेशन से, बाउंडलेस यानी बाउंड्री लेस इमेजिनेशन से आ, उन्होंने अंडरस्टैंड करने की कोशिश की। क्या अंडरस्टैंड करने की कोशिश की कि स्काई क्या है, स्पेस क्या है, थोड़ा बहुत, ओके। और उनको समझ में आ गया कि जो स्टार्स हैं वो अपनी क्या चेंज करते हैं बेटा, पोजीशन चेंज करते हैं। स्टार्स क्या करते हैं, पोजीशन चेंज करते हैं एंड उनका सीजन के साथ कुछ संबंध है। सीजन से यानी आप समझ रहे हो कि कोल्ड यानी विंटर, समर, रेनी सीजन, तो इस सीजन के साथ इस पर्टिकुलर <coughs> स्टार के पोजीशन का चेंज होने का कुछ संबंध है, ऐसा उनको समझ में आ गया। ठीक है, अब हुआ क्या कि आ, उसके साथ साथ जो लोग सी गोअर्स थे, सी गोअर यानी जो सी वॉयेज के लिए निकलते थे, उनको ये समझना मुश्किल था कि हम कौन से डायरेक्शन पे जा रहे हैं। तो उनको कौन गाइड करता था? तो कॉन्स्टेलेशंस गाइड करते थे। आ, किसको? सी गोअर्स को या सी वॉयेजर्स को, समझ रहे हो? गुड। और आ, फिर ह्यूमन बीइंग ने क्या किया कि ये उनके मन में जो स्पेस के बारे में जितने भी क्वेश्चंस थे उसके आंसर ढूँढने के लिए बहुत ज़्यादा निश्चय किया। He determined to get the answer of each question related to the space. और फिर यहाँ से बहुत आगे कुछ हुआ तो फिर उन्होंने थोड़ा बहुत इधर उधर देखता रहा, हर रोज़ देखता रहा। देखने के बाद उनमें उनको ये समझ में आ गया कि ये ऐसा होने से सीजन्स होते हैं, सीजन्स कैसे होते हैं, और उनको उसकी हेल्प होने लगी, समझ रहे हो। लेकिन ये सब वो नेकेड आई से करता था, कोई इक्विपमेंट नहीं था तब तक, ठीक है। और फिर आगे क्या हुआ कि 400 साल पहले गैलीलियो, जो आप यहाँ देख रहे हो, ओके, इसने क्या बनाया, एक Telescope बनाया। वैसे उसके पहले आदमी ने भी, उसके पहले भी एक किसी इंसान ने Telescope बनाया था, उसका नाम भी मैं आपको बताऊंगा। ओके, वो शायद 1608 में बनाया था और इन्होंने 1609 में बनाया। किसने? ये गैलीलियो महाशय ने। ओके, और किया क्या कि वहाँ से लेके आज तक साइंस और टेक्नोलॉजी ने इतनी डेवलपमेंट कर ली है बेटा, इतनी डेवलपमेंट कर ली है। तो ये specially the telescope technology and space science and technology, ठीक है, ये दोनों क्षेत्र में बहुत डेवलपमेंट कर ली है। ये मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। क्यों बोलो? क्योंकि आपने देखा है कि हम मार्स पे गए हैं, आपने समझा भी है, आपने शायद लाइव देखा होगा कि हम चांद पर उस साइड से जाने की कोशिश में भी थे, वो थोड़ी नाकामयाब रही, कोई बात नहीं है, लेकिन we tried to reach there. Are you getting this? Okay, और शायद आपने मिशन मंगल भी देखा होगा। Okay, good. So this great leap, leap यानी बहुत बड़ा jump, okay, in what technology has help to construct for us an astounding picture of our universe. तो यूनिवर्स के पिक्चर बनाने में ये जो टेक्नोलॉजी में जो बड़ी लीप है, ये हमें बहुत मददगार साबित हुई है। तो स्पेस साइंस और टेक्नोलॉजी जो है ये सिर्फ हमारे लिए आ, बस रिसर्च पर्पस के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, उसके साथ साथ हमें बहुत सारी वो कंफर्ट्स देते हैं, फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि तुम तुम्हारे घर में जो टेलीविज़न देखते हो या अब तुम जो मुझे सुन रहे हो, देख रहे हो, it is only because of the we observe the space and we did something, that is by uh, sending the satellite in the space, and that satellite giving the information that what I am talking right now, and you are listening and watching me as well. You can watch me live as well, okay, by using only this technology, that is what called as a internet. Got it? Okay. So ये कंफर्ट और फैसिलिटीज हमें किसके बदौलत मिले हैं?
तो it is because of the space science and technology development. Got it? Okay, तो अभी तक हमने क्या समझा कि हम बचपन से जानते थे कि मतलब हम नहीं, हमारे बहुत सारे पहले जो पूर्वज हैं वहाँ से लेके अब तक हमारे मन में भी वही क्यूरियोसिटी है कि मून कैसा है, मून कैसा होगा, उसके ऊपर क्या होगा, पानी होगा या नहीं होगा, बर्फ होगा या नहीं होगा, कौन से गैसेस होंगे। और अभी भी हमारे मन में एक एक क्यूरियोसिटी है कि क्या हम इस धरती पे अकेले हैं या इस यूनिवर्स में ऐसी ही कोई और अर्थ या और प्लैनेट्स हैं जहाँ ह्यूमन बीइंग जैसे कोई लिविंग बीइंग्स रहते होंगे। और इसके बारे में बहुत बड़े जो फिजिशियस्ट थे, थियोरेटिकल फिजिशियस्ट हुआ करते थे स्टीफन हॉकिंस, उन्होंने बताया है कि वहाँ कोई है, वहाँ कोई है, ज़रूर है। और जो इलॉन मस्क है वो मार्स पर जाके रहने की बात कर रहे हैं। तो शायद ये जो टेक्नोलॉजी और ये जो साइंस है हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है और इसके लिए आपको इसका नाइन्थ स्टैंडर्ड से परिचय करवाया जा रहा है ताकि आप में से किसी को इंटरेस्ट होगा तो शायद आप भी उसमें बहुत ज़्यादा रिसर्च करके आगे बढ़ सकते हो और कुछ कर सकते हो। तो let's have a discussion continued here. तो Telescope जो है ये आ, मतलब सफिशिएंट है क्या कि पूरे ब्रह्मांड को देखने के लिए, पूरे स्पेस को देखने के लिए? तो बिल्कुल नहीं। इसका आंसर एक Telescope से काम नहीं होगा। तो there are many things required. एक एक टाइप के Telescope से काम नहीं होगा, क्योंकि क्यों मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर में, थोड़ा रुको जरा, सब्र करो बेटा। Okay, so why do we need different telescopes for the for this purpose? Yes, आपको देखिए कि Light जो है अलग-अलग फॉर्म में होता है और हम जो देख रहे हैं, जैसे कि आप मुझे देख रहे हैं because of the visible light. Okay, यदि मैं इनविजिबल रेज जो इमिट कर रहा हूँ वो आपको नहीं दिखाई देते, तो आपको वो पार्ट भी नहीं दिखाई देते। जैसे कि मेरे अंदर बॉडी के अंदर जो पार्ट है, जैसे कि किडनी है, हार्ट है, वो आपको दिखाई नहीं देते। इसका मतलब ये है कि आपको दिखाई नहीं देंगे। You can watch them but by using special instrument like a sonography or CT scan, like that instrument, if you use, you can watch the um, uh, organs <laughs> inside the body. Got it? Okay, so तो Scientist के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी है, जैसे कि हैंस लिपेर्सी, ओके, जे लिपेर्सी, जो मैंने आपको बोला था कि ये Scientist ने 1608 में आ, पहले क्या किया था, ये Telescope बनाया था। उन्होंने क्या किया कि दो लेंस एक दूसरे के सामने रखे और देखा कि ऑब्जेक्ट की जो इमेज है वो करीब आती है और थोड़ी बड़ी होती है। ओके, और वही इन्वेंशन हुआ किसका, ये Telescope का। और फिर उसके बाद किसने इन्वेंट किया, तो आपको पता है गैलीलियो ने 1609 में, ओके, सेकंड Telescope बनाया गया। सो एंड उन्होंने uh, ये अर्थ के बारे में, स्पेस के बारे में बहुत चीज़ें बताई। उन्होंने क्या-क्या बताया पता है? उन्होंने मून डिस्कवर किया, किसका? जुपिटर का। उन्होंने black spot on the sun, sun के ऊपर जो ब्लैक स्पॉट होते हैं उसके बारे में भी जानकारी हासिल की, मतलब उन्होंने देखा उनके Telescope से और बताया लोगों को, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं कि ये Telescope किसके आधार पर होते हैं। तो ये Light, अ, कौन से Light को कैप्चर करके हम इमेज बनाते हैं उसके आधार पर होते हैं। तो पहले समझ लेते हैं Light कौन से फॉर्म में होता है। तो आपको पता है कि Light क्या है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है। शायद मैंने रिफ्लेक्शन ऑफ Light आपको पढ़ाया है, तो you might know, and if you have not watched that video please watch it carefully. So every waves has a characteristics wavelength, ये भी मैंने आपको बताया। स्टडी ऑफ साउंड में शायद Wavelength की बात हुई है, ठीक है। Light में शायद Wavelength की बात इतनी डिटेल में नहीं हुई। Wavelength यानी, अ, two consecutive compression and rarefaction, ये हम स्टडी साउंड के बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन जब हम, अ, Light के बारे में भी बात करते हैं तो वहाँ भी क्या होता है, टफ होता है और, अ, क्रेस्ट होता है। इस पार्ट को हम क्या बोलते हैं, क्रेस्ट बोलते हैं, और इस पार्ट को हम क्या बोलते हैं, टफ बोलते हैं। यानी, अ, ऊपर का पार्ट और नीचे का पार्ट, थोड़ी देर के लिए समझने के लिए। तो ये जो यहाँ से लेके यहाँ तक की पोजीशन, या यहाँ ये दो, दो टॉप पोजीशन, या दो, आप समझ रहे हैं, दो क्रेस्ट के बीच का जो डिस्टेंस है या दो टफ के बीच का जो डिस्टेंस है उसको हम Wavelength बोलते हैं, समझ रहे हैं। And Light is in the form of waves, और हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Radiation भी बोलते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Radiation यानी इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड से बनाया हुआ, समझ रहे हो, गुड। और हमारी जो आँखें हैं, अक्सर हमारी आँखें नहीं तो हमारी जो ब्रेन की जो प्रोसेसिंग कैपेसिटी है, देखो आँखें तो वो जो है वो, अ, अंदर ड-, लेके जाती हैं इंफॉर्मेशन को, मतलब information in the sense Light waves को, और फिर हमारी जो ब्रेन है उसको क्या करता है, परसीव करता है, समझ रहे हैं। ओके, तो our eyes can see only that Light which has a Wavelength between 400 nanometre to 800 nanometre. 400 nanometre to 800 nanometre तक का ही हमारी आँखों के अंदर जो इंफॉर्मेशन जाती है उसको हम प्रोसेस कर सकते हैं और उसको हम विजिबल Radiation बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? विजिबल Radiation. दिमाग में सेट कर लेना, what we say it is visible Radiation. अब electromagnetic waves of Wavelength other than visible uh, visible ones, मतलब विजिबल जो Radiation है 400 नैनोमीटर टू 400 नैनोमीटर टू 800 नैनोमीटर, 400 नैनोमीटर के नीचे का और 800 नैनोमीटर के ऊपर का हमें दिखाई नहीं देता। इसका मतलब ऐसा नहीं है कि वो नहीं है, it exist but we can not see because our limitations of eyes and brain. समझ रहे हो? गुड, क्योंकि हमारी आंखें उसके लिए सेंसिटिव नहीं है। अब हम बात करते हैं कि ये जो नैनोमीटर है ये क्या यूनिट है, और उसके साथ साथ और एक यूनिट है उसका नाम है पिकोमीटर। तो नैनोमीटर ये थोड़ा बड़ा है कंपेयर टू पिकोमीटर, पिकोमीटर बहुत ही छोटा है। नैनोमीटर जो है वो 1 nanometre is equal to ten raise to minus nine metre, यानी, अ, जीरो पॉइंट ऐसे कितने जीरो लगाने पड़ेंगे, 9 जीरो लगाने पड़ेंगे। आप समझ रहे हो? गुड, दैट्स ग्रेट, ओके। और यहाँ, अ, ten raise to minus twelve mean ten raise to power minus twelve metre, this is what the 1 picometre is equal to. ध्यान रखना, ये आपको क्वेश्चन में, अ, क्वेश्चन आ सकता है कि, अ, 1 picometre is equal to the ten raise to minus twelve metre, okay, and 1 nanometre is equal to what that कि ten raise to minus nine metre. अब यहाँ कुछ रेडिएशंस दिए हैं, जैसे रेडियो वेव्स हैं, माइक्रोवेव्स हैं, इंफ्रारेड वेव्स हैं, विजिबल Light रेज हैं, अल्ट्रावायलेट रेज हैं, एक्स रेज हैं, गैमा रेज हैं। अब इतने सारे रेडिएशंस हैं, हम सिर्फ Light Radiation की बात करते हैं जिसकी Wavelength कितनी है, visible Light rays 400 nanometre to 800 nanometre. लेकिन उसके अलावा भी है कि ये रेडियो वेव जो रेडियो के पास आते, रेडियो मतलब आप जो रेडियो सुनते हैं, ओके, तो लॉन्गर देन अबाउट 20 सेंटीमीटर होते हैं रेडियो वेव्स, और इस रेडियो वेव्स को पकड़ के ही हम बहुत सारे, अ, जो ऐसे ऑब्जेक्ट है स्पेस में उसका स्टडी कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें लगेगा रेडियो Telescope. क्या लगेगा बोलो? रेडियो Telescope लगेगा। यदि हम माइक्रोवेव्स, जो माइक्रोवेव ओवन में, अ, उस प्रकार के वेव्स होते हैं, 0.3 मिलीमीटर टू 20 सेंटीमीटर तक उनकी Wavelength होती है। इंफ्रारेड वेव्स जिसकी Wavelength 800 नैनोमीटर टू 0.3 नैन-, अ, नैनोमीटर होती है, अ, गलती से वहाँ एम एम हो गया है तो वहाँ मैंने, मैं बोल रहा हूँ कि क्या है ये नैनोमीटर है। What this is nanometre, ठीक है, अभी ये हो गया नैनोमीटर, ठीक है। और अल्ट्रावायलेट रेज जो है वो 300 टू 400 नैनोमीटर होते हैं। और जैसे आपने अल्ट्रावायलेट्स, अल्ट्रासाउंड, इंफ्रासाउंड, आप समझ रहे हैं, मतलब हमारी रेंज का जो है उसको हम विजिबल, रेज बोलते हैं, वैसे साउंड को भी हम अब समझ रहे हैं, थोड़ा साउंड का रिलेट करो। ओके, जो हमारे रेंज में है उसके नीचे वाले को इंफ्रा, ऊपर वाले को अल्ट्रा बोलते हैं। ये दो चीजें तो बिल्कुल समझ में आ जाएगी। कुछ ऐसे भी रेज हैं जिसको हम एक्स रेज बोलते हैं। ओके, वो 3 पिकोमीटर टू 300 पिकोमीटर होते हैं। जैसे कि जो फ्रैक्चर्स है उसको चेक करने के लिए हम एक्स रेज का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। गैमा रेज भी है शॉर्टर देन 3 पिकोमीटर, और इसका भी स्टडी करने के लिए उसके टाइप के Telescope है। अब देखिए, जैसे विजिबल Light के लिए कौन सा Telescope है? नॉर्मल Telescope है, समझ रहे हो? ओके, जो किससे बनाया जाता है? कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्केव लेंस या मिरर से बनाया जाता है। वो कैसा बनाया जाता है वो तो हम आगे देखेंगे ही, ठीक है। लेकिन आपको ये समझना है कि ये Wavelength और ये रेडिएशंस जो हैं, ये टेबल आपके दिमाग में सेट होने के लिए क्या करना है, उसके बारे में डिस्कशन करना है। जैसे कि किसी को बोलना है रेडियो वेव्स पता है कितना होता है, longer than 20 centimetre, oh good. Microwaves कितना होता है, 0.3 nanometre to what that 20 centimetre, is it okay. और 0.3 मिलीमीटर है क्या? Okay, 0.3 millimetre to what that is called as a, sorry extremely sorry, मैंने मैं ये समझा नहीं है, ये मिलीमीटर ही है बेटा, 0.3 मिलीमीटर टू 20 सेंटीमीटर। और इंफ्रारेड वेव जो है वो 800 नैनोमीटर टू 0.3 मिलीमीटर, और फिर यहाँ से नैनोमीटर स्टार्ट होता है 400 nanometre to, okay, 400 nanometre to 800 nanometre, और फिर ultraviolet rays 300 picometre to 400 nanometre, X rays 3 picometre to 300 picometre and gamma rays shorter than 3 picometre. इसको आपको अच्छी तरीके से याद रखना जरूरी है। अब हम बात करते हैं कि अपने जो आईज हैं they are capable to seeing only the visible radiation, ठीक है। तो इसके लिए visible radiation telescope that is optical telescope, जो विजिबल Radiation Telescope होता है उसको क्या बोलते हैं बेटा? Optical Telescope बोलते हैं। क्या बोलते हैं? What we say, what we say, we say the optical telescope which is made from, वो कैसे बनाया जाता है? वो बनाया जाता है लेंस से या मिरर से। वो कैसे बनाया जाता है? लेंस या मिरर से बनाया जाता है to see the visible radiation coming from the space. अब यहाँ बहुत सारे हेवनली बॉडीज ऐसे हैं कि वो अलग प्रकार का Radiation एमिट करते हैं other than visible radiation. Visible light भी रेडिएट करते हैं, लेकिन उसके अलावा अदर वेव्स भी रेडिएट करते हैं, स्पेशली X-rays, gamma rays, radio waves, okay. तो इसके आधार पर अलग-अलग प्रकार के Telescope हैं, जैसे कि रेडियो Telescope है, एक्सरे Telescope है, गामा रे Telescope है, और ऐसे Telescope का इस्तेमाल करके हम उस ऑब्जेक्ट का स्टडी करते हैं, उनके इमेजेस बनाते हैं। और इसके कारण मैंने आपको बोला कि इसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके हम जो स्पेस में जो ऑब्जेक्ट्स हैं, जो, अ, वैरायटी ऑफ प्लैनेट्स हैं, उसका स्टडी कर सकते हैं, अदर सोलर सिस्टम्स का भी स्टडी कर सकते हैं। अब हम बात कर रहे हैं Optical Telescope की। Optical Telescope यानी विजिबल Light को पकड़ने वाला Telescope। तो ये सिंपल बनाया जाता है, ये नॉर्मली बनाया जाता था दो लेंसेज से। एक लेंस को बोलते हैं ऑब्जेक्टिव लेंस और दूसरे लेंस को बोलते हैं आई पीस। दोनों ही कॉन्वेक्स लेंस होती हैं। कॉन्वेक्स लेंस यानी ऐसी लेंस, उसको कॉन्वेक्स लेंस यानी ऐसी लेंस कि जो यहाँ मिडल पे थिक होती है और एट the edges वो छोटी होती है, पतली होती है। यहाँ तक क्लियर हो गया। So this is called as a convex lens. ये कॉन्वेक्स लेंस कैसी बनती है, मतलब कॉन्वेक्स लेंस यानी क्या कि दो ऐसे, अ, सरफेसेस, दो ऐसे सरफेसेस जो स्फेरिकल है, समझ रहे हैं, ट्रांसपेरेंट स्फेरिकल सरफेसेस एक दूसरे को जब ऐसे मिलते हैं तो उससे बनती है क्या, what this is called as a convex lens. Lens को समझिए, अ, आप ऐसा भी देख सकते हैं कि आपके जो स्पेक्टाकल्स हैं वो क्या है, लेंसेस है, लेकिन आप बहुत सारे Students के जो स्पेक्टाकल्स होते हैं वो, अ, कॉन्वेक्स लेंस नहीं होते हैं, समझ रहे हैं, गुड। उसमें भी बहुत सारे टाइप हैं, वो हम नेक्स्ट ईयर के, अ, शायद, अ, Light, अ, लेंसेज चैप्टर में देखेंगे। Got it, okay. तो ये क्या, कैसे काम करता है ये पहले समझ लेते हैं। तो ये ऑब्जेक्टिव लेंस है, तो ये क्या करती है, ये बहुत बड़ी होती है और it can, uh, it can convert और it can, uh, converge the ray of light. Converge का मतलब आपको पता है, कन्वर्जन यानी, uh, एक दूसरे को, मतलब जो, uh, रे ऑफ Light पैरेलल आते हैं उसको क्या करना, कन्वर्ज करना, means coming together, helping them to come together. तो वो जो रे ऑफ Light है उनको एक, एक दूसरे के करीब आने के लिए हेल्प करती है ये लेंस, और इसे किया जाता है। So that's why this is also called as a converging lens. ये कॉन्वेक्स लेंस एक कन्वर्जिंग लेंस ही होती है। ओके, जैसे मैंने आपको बोला था मिरर के बारे में, diverging mirror, converging mirror, means when the, um, mirror which, uh, after reflection the ray of light Converge और come together, that is called as a converging mirror. और डाइवर्जिंग का मतलब है go away from each other. अब हम यहाँ बात कर रहे हैं क्या, इस Telescope की। इस Telescope में ये क्या है, ऑब्जेक्टिव लेंस है, और ये क्या है, आईपीस है। आईपीस छोटा होता है, ऑब्जेक्टिव लेंस बड़ी होती है, आईपीस लेंस छोटी होती है। This, what is the purpose of this? To collect maximum ray of light coming from the space object. Okay, and then, uh, it convert it in such a way that the image is formed here. कहीं भी यहाँ इमेज फॉर्म होती है, that image is formed between the focal length of this, uh, lens, this is called as a eyepiece. और फिर when we watch from that side, you can form the magnified image. Okay, तो मैग्निफिकेशन करने के लिए आई ये दो लेंसेज ऐसे सेट किए जाते हैं एक पर्टिकुलर ट्यूब में कि उसको हम एडजस्ट कर सकते हैं। शायद आपने Telescope देखा होगा, ठीक है। अब क्या बताया मैंने, इस प्रकार का अरेंजमेंट होता है, ये अरेंजमेंट मैंने आपको समझाया। So optical telescope are made with two और मोर लेंसेज। नॉर्मली हम दो लेंसेज का इस्तेमाल करते हैं to collect the maximum amount of light coming from a heavenly object. Objective lens should be made as large as possible. तो ये जो ऑब्जेक्टिव लेंस है ये ज़्यादा बड़ी क्यों होती है? To collect the maximum ray of light coming from the heavenly bodies. दूसरा, using the light collected by the object objective means, uh, objective a smaller lens called as a eyepiece. Okay, तो ये जो Light कलेक्ट किया गया है, किसने कलेक्ट किया है? ये बड़े लेंस ने जो Light कलेक्ट किया है, the light rays collected by this bigger lens is watched through the eye lens, means what you can say that the eyepiece. Okay, समझ रहे हो? और ये आईपीस जो होता है it is smaller than the objective lens. Good. So light rays change their direction as they enter the lens, uh, from the atmosphere, and again they enter the atmosphere after passing through the lens. This is called the refraction. Okay, ये मैं आपको रिफ्रैक्शन के बारे में शायद बता चुका हूँ, यदि नहीं बताया तो फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ कि when ray of light passes from one transparent medium to another transparent medium, जैसे कि वो, अ, हवा से कहाँ आते हैं, इस, अ, लेंस में आते हैं। तो लेंस क्या है, ग्लास की बनी हुई है। तो जब वो ग्लास में एंटर करते हैं तो वो अपना डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन चेंज करते हैं, और उस डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन चेंज करने की प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं बेटा, रिफ्रैक्शन बोलते हैं। That's it. और ऐसा रिफ्रैक्शन के वजह से ही हम ये Telescope को क्या बोलते हैं, रिफ्रैक्टिंग Telescope भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, रिफ्रैक्टिंग Telescope. ओके, और, अ, रिफ्रैक्टिंग Telescope क्यों बोलते हैं, क्योंकि इससे Light रिफ्रैक्ट होता है। रिफ्रैक्शन का मतलब है Light अपना पाथ चेंज करता है। ओके गुड। तो अब इसमें कुछ ऐसे चैलेंजेस हैं ये पर्टिकुलर लेंस को, मतलब ये पर्टिकुलर Telescope को इस्तेमाल करने के। कौन सा Telescope बताया मैंने? जी हाँ, तो रिफ्रैक्टिंग Telescope. तो क्या चैलेंजेस हो सकते हैं, मैं आपको थोड़ी बार, थोड़ी देर के लिए समझाता हूं। देखिए, ये लेंस जितना बड़ा बनेगा ये लेंस उतना दूर चला जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका, इससे जो Light कन्वर्ज होगा वो दूर तक होगा, तो इसको थोड़ा दूर जाना पड़ेगा, यानी ये Telescope बहुत लंबा होगा। अब ये पूरा ग्लास है, तो इसको पकड़ने के लिए, होल्ड करने के लिए क्या चाहिए? होल्ड करने के लिए बहुत ज़्यादा, अ, एक पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट चाहिए पकड़ने के लिए। और ये यदि खराब हो जाता है, टूट जाता है, फूट जाता है, वो फूटने का चांसेस ज़्यादा है। Why? Because it's a too bigger, ये बहुत बड़ा है, समझ रहे हो। और दूसरा इंपॉर्टेंट ये, ये बात है कि यहाँ में, यहाँ से जब Light जाता है तो Light का एक, अ, कलर चेंज होता है, मतलब कलर्स जो है ना वो ठीक तरीके से नहीं होते, उसको हम क्रोमैटिक एब्रेजन बोलते हैं, ठीक है। तो that's why we, uh, use another telescope that we will see in the next lecture. लेकिन पहले यहाँ समझ लेते हैं जो मैंने आपको बताया कि यदि आपको ब्राइट इमेज ऑब्टेन करनी है तो क्या करना पड़ेगा, मैक्सिमम Light आपको क्या करना है, कलेक्ट करना है। तो उसके लिए ऑब्जेक्टिव लेंस क्या होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए, बहुत ज्यादा बड़ी होनी चाहिए। Objective lens should be bigger if we wish to collect the more ray of light to see the brighter image. So it is very difficult to make very large lenses, that I have already told you, because what's the reason? Large lenses are very heavy and tend to get distorted. Large lens यदि बहुत बड़ी लेंस होगी तो उसको, अ, होल्ड करने के लिए डिफिकल्ट है क्योंकि वो बहुत हेवी है और वो डिस्टॉर्ट भी हो सकती है, टूट फूट भी सकती है। Okay, objective and eyepiece are placed at the opposite ends. Objective यदि यहाँ होगा तो आईपीस यहाँ होगा। अब ऑब्जेक्टिव लेंस, ऑब्जेक्टिव लेंस बड़ा होगा तो उसकी फोकल लेंथ बड़ी होगी, जितनी उसकी फोकल लेंथ बड़ी होगी तो आईपीस भी दूर दूर चला जाएगा। So the objective and eyepiece are placed in opposite end to the, uh, of the telescope. So the length of telescope also increases with increase in size of lenses and the telescope become difficult to manage. और ये Telescope मैनेज करने के लिए थोड़ा डिफिकल्ट होता है। और जैसे मैंने एज यूजुअल बोला आपको कि images form by lenses have some errors of colours, colours के एरर होते हैं और उसको हम बोलते हैं क्रोमैटिक एब्रेशन। क्या बोलते हैं? क्रोमैटिक एब्रेशन। तो यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अब हम कल देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, क्या देखेंगे बोलो?
We will see the different telescope that is called as a reflection, reflective telescope और you can say that the Newtonian telescope. उसके स्पेसिफिक नाम है, वो कैसे फंक्शन करते हैं उसके बारे में समझेंगे, रेडियो वेव्स के बारे में समझेंगे। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, आपके दोस्तों में शेयर करना है। आपको अच्छा लगता है कि, अ, अब फिजिकल लाइव क्लासेस शुरू हो गए हैं तो you can attend the physical live classes, okay, by taking the proper subscription. You can contact us. So thank you, bye.